करना चाहते हैं मारना चाहते हैं अब वीडियो कांफेंसिंग हो सकती जी अब वीडियो कांफेंसिंग के लिए सुप्रीम कोर्ड ने कहा है सुप्रीम कोर्ड ने कहा है कि वीडियो कांफेंसिंग कराओ तो वीडियो कांफेंसिंग के यहां है तुम उसको ले जा रहा है अतीक अहमद को 16 दिन में दूसरी बार सडक मार्ग से प्रीयागराज लाया जा रहा है यहिए फुटेज शिप्पूरी की है यहां पुलिस का खाफिला आधे घंटे रुका माफिय अतीख एहमद को एहमदबाद से प्रियाग राज ला रही पुलिस का खाफिला शिपपुरी से जहासी के लिए रवाना हो गया है दोबहर तक प्रियाग राज पहुँचने की संभावना है शिपपुरी में पुलिस का खाफिला खरीब आदा घंटा रुका अतीख ने यहाँ मीडिया से कहा आपकी वज़ा से ने सुरक्षित हूँ मैंने वहाँ से कोई फोन नहीं किया वहाँ पर जैमर लगे हुए हैं मैंने जेल से कोई साजिश नहीं रची छै साल से मैं जेल में हूँ मेरा पूरा परिवार बरबाद हो चुका है इससे पहले राजिस्थान के बूरी में अतीख ने कहा था मेरा परिवार पूरी तरह से बरबाद हो गया मैं जेल में था मुझे इसके बारे में क्या पता कोई सवाल कर रहा था कि माफिया गिरी समाप्थ हो गई माफिया गिरी तो पहले ही समाप्थ हो गई अब तो रगड़ा जा रहा है अतीख के भाई अश्रफ को भी इसी केस में पुलिस बरेली से प्रियागराज लाएगी इसके लिए प्रियागराज पुलिस की एक टीम बरेली जील पहुँच गई है दोनों भाईयों को आज सीजेम कोर्ट में पेश किया जा सकता है जहां पुलिस वारंड बी के तहट कोर्ट में रिमांड अर्जी के तहट उसकी रिमांड मांगेगी इसके बाद दोनों से पूश्ताज भी होगी प्रियागराज की जैनतिपुरम कालोनी में 24 फरवरी को मेशपाल की दिन दहाले घर के बाहर गोली बंमार कर हत्या कर दी गई थी इस मामले में अतीक उसके भाई अश्राफ अतीख की पतनी शाइसता परवीन समेत पूरे परिवार को पुलिस ने नामज़त किया है इस हत्याकान के मामले में पुलिस सबूत जुटा रही है इसी कड़ी में पुलिस ने अतीक एहमद से पूश्ताच करने के लिए MPMLA कोर्ट में एक सब्का पहले वारंड बी के तहत अरजी दी थी जिसके बाद कोर्ट ने अरजी स्विकार कर ली थी प्रियागराज पुलिस को दो प्रिजन वैन और इंस्पेक्टर समेट 30 पुलिस कर्वियों की तीम लेकर मंगलवार की सुभध साबरमती जेल पहुँची थी वहाँ काखजी कारवाई पूरी होने के बाद अतीख को लेकर पुलिस प्रियागराज के लिए रवाना हो गई प्रियागराज लाया जा चुका है यूपी हस्टिएफ की टीम 26 मार्च को एहमदबाद जेल से शाम 5 बचकर 45 मिनट पर अतीख को लेकर प्रियागराज के लिए रवाना हुई थी 27 मार्च को शाम सारे 5 बचे प्रियागराज की नैनी जेल पहुंची थी टीम ने 1300 किलोमीटर का सफर 30 गंटे 45 मिनट में पूरा किया था इस दोरान खाफिला आठ जगे रुका था उधर उमेश पाल की मा शान्ति पाल ने कहा कि हम चाते हैं कि अतीख और अश्रफ को फांसी मिले मेरे बेटे उमेश पाल का जिस तरहां से मडर हुआ इस हत्याकान में शामिल रहा थी के बेटे आसाद और सभी शूटर्स का एनकाउंटर हो ब्यूरो रिपोर्ट नई दिल्ली